गुट बार्णिंग बच्चों आपने पिछली कख्षाओं का उड़क बेजा और वो आपको चेक करके भी वापिस बेजा गया है और जैसा कि आप देख रहे हो कि धिरे-धिरे लोगडाउन हर तरफ खुल रहा है काई फेक्टरें स्टार्ट हो गई चोटे-मोटे कामदंदे स्टार्ट हो गए और सब को रोजगार मिलना भी शुरूब हो गया तो उमीद करते हैं कि जल्दी आपकी इस्कूलें भी खुल जाएगी और थोड़ा सा इंतिजार करें अपने आप घर पर ही रहें और अपना ध्यान रखें और अपनी पढ़ाई को चालू रखें ठीक है और तो आज हम आगे के टोपिक के बारे में बात करेंगे जैसा कि अब तक आप पढ़ चुके हो संग्या संग्या आपने पढ़ ली सर्वनाम भी आपने पढ़ लिया और अब बात करेंगे विशेशन कि विशेशन परिवासा जो सब्द संग्या या सर्वनाम की विशेश् जैसे आप परिवासा से आप समझ गए होंगे कि विशेषण क्या होते हैं मतलब वो सब्द जो संग्या या सर्वनाम की विशेषदा बताते हूं उन सब्दों को कहते हैं विशेषण जैसे गोडा काला है गोडा काला है अब इसमें गोडा क्या हुआ संग्या वो कैसा है उसकी क्या विशेषदा है कि वो काला है गाय सपेद है ठीक है गाय इसमें संग्या होगी ऌता आर्न ग्राव जो सपेद हैं वे समय सभी विशेशं हो गया ये संग्या और यार किम प्रियोग के अधार अप only पूंआ प्रकर्ति के आधार पर वो चार प्रकार के होते हैं गुण वाचक संख्या वाचक परिणाव वाचक और संकेत वाचक तो विशेशन ये चार प्रकार के होते हैं और इन चारों को अलग अलग प्रकार से समझेंगे तो इसमें सबसे पहला है गुण वाचक विशेशन गुण जैसे नाम से ही पता चल रहे है कि गुण मतलब जो विशेशन सब्द संग्या या सर्व नाम की विशेश्ता गुण बताता हो कि वो किस प्रकार का है उसके गुण क्या है वो सभी सब्द विशेशन गुण विशेशन कहलते हैं जैसे मौuman अच्छा लड़का है उसका क्या गुण हुआ कि वो अच्छा लड़का है उसका भाई मूर्क है तो इसमें उसके भाई की गुण Бता रहा है उसके वाई और जो हो शीयार सब्द्पूप्ध रुपट हुआ है वह उसकी विशेषता बताने के लिए क्यों दो व क्या हुआ गुण वाचक कराते हो वे सब्वी सब्द विशेशन क्या करते हैं संख्या वाचक विशेशन जैसे आप चार भाई बहन हो ठीक है तो इसमें जो चार जो सब्द आया है वो आपकी संख्या बता रहा है कि आप चार भाई बहन हो मुझे कुछ रुपे दो मुझे कुछ रुपे दो इसमें ज मुझ जो सब्र I am online reading एंग्जेंव मादचक विषयशन आया हैं तो इस म्रकार के जो सब्हेंगों संख्या वा सब्कलद क्य injectуск कहलते हैं कि अगला जो विशेशन है तो है परिमान वाचक प्यों परिमान वाचक विशेशन क्या होता है परिमान और परिणाम यह दोनों अलग अलग सब्द है परिमान का आर्थ होता है क्वांटिटी यह अपने मापतोल के लिए यूज में लेते हैं और परिणाम होता है रिजट के आपने कोई काम किया उसका आपके सामने क्या परिणावाया क्या फल मिला वह होता रिजट यह रिजट से लिए निरी लेत परिमान वाचक विशेशन कि जैसे आप इसी दुकान पर जाते हो उसको जाके करते हूं दो मीटर कपड़ा तो इसमें तो दो मीटर कपड़ा आप मांग रहे हों वो परिमाण वाचक विसेशन का उदारण है राकेस तीन किलो दूदला है तो इसमें तो तीन किलो कि जो आया शब्द ठीक है और जिसे लोग थोड़ी सी चाय के लहो onion जो थोड़ी सी जो सब्द आया ठीक है यह जो सभी विसेशन है यह परिमाण वाचक विसेशन है अगला है संकेत वाचक विसेशन अब संकेत वाचक विशेशन्ट क्या होते हैं तो जो सब्द शंग्या या सर्वनाम की और संकेत करते हैं वे Sंकेत वाचक विशेशन कहलाते हैं जैसे यह पुस्तके हमारी हैं इसमें ये जो सब्द हुआ है यह जो सब्द का प्रयोग हुआ है यह संकेत वाचक विशेशन है ठीक है वहे लड़का बुद्धिमान है तो मतलब वहे अपन उसकी तरफ लड़के की तरफ विशारा करके कह रहे न कि वहे लड़का बुद्धिमान है हम उसकी तरफ संकेत कर रहे हैं तो इसमें जो वहे सब हो आप सभी इस वीडियो को द्यान से देखेंगे इसको समझेंगे और इसका जो आपको ग्रूप में बेज़ा जाएगा उसको करके तुरंत वापिस बज़ी दन्यवाद